डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। बच्चों, हम लोग जिस घर में रहते हैं उसके बारे में हम लोग जानते हैं, लेकिन इसके अलावा दुनिया में ऐसे कई भाग हैं जहाँ पे अलग-अलग प्रकार के घर होते हैं। वहाँ का जलवायु, वहाँ का ज़मीन जैसा होता है उसके हिसाब से घर बनाए जाते हैं। तो इस चैप्टर में हम लोग इसी के बारे में पढ़ाई करेंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये है चैप्टर 3.1। ये यूनिट 3 का है और यूनिट 3 में Shelter दिया हुआ है। Shelter का मतलब होता है आश्रय, जहाँ पे जीव रहते हैं उसका घर जो होता है उसको Shelter बोला जाता है। और ये क्लास 5 का साइंस बुक है और इस चैप्टर का नाम है Why Different Houses, अलग-अलग प्रकार के घर क्यों, इससे संबंधित दिया हुआ है। तो आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। Why Different Houses, अलग-अलग घर क्यों। Houses are of many types, घर अनेक प्रकार के होते हैं। There are many factors which decide the type of house और Shelter we build. जो घर हम बनाते हैं वह कई बात पर निर्भर करता है कि घर किस प्रकार का होना चाहिए। Climate, landforms, economic status and materials available are some major factors. जलवायु, जमीन का स्वरूप, आर्थिक व्यवस्था और वहाँ पर मौजूद पदार्थ, ये सब कुछ मुख्य कारक हैं। Let's know about them. आइए इसके बारे में जानते हैं। क्लाइमेट एंड लैंडफॉर्म, जलवायु और भूमि, भूमि का प्रकार कैसा है। Houses in cold regions like Ladakh, parts of Himachal Pradesh and Jammu and Kashmir are made of some stone walls for protecting against the cold. ठंडे क्षेत्र जैसे कि लद्दाख, हिमाचल प्रदेश का भाग और जम्मू कश्मीर में बने घर के दीवार पत्थरों से बने होते हैं जिससे कि ठंड से बचा जा सके। Houses in the cold regions are also made of wood. ठंड प्रदेशों में घर लकड़ियों के भी बने होते हैं। These houses usually have sloping roofs so that rain and snow can slide down easily. इन क्षेत्रों में बने घर के छत प्रायः तिरछा बना होता है जिससे बारिश का पानी और बर्फ आसानी से फिसलकर नीचे गिर जाते हैं। In polar region houses called igloos are made of blocks of ice. ध्रुवीय क्षेत्र में बने हुए घर को इग्लू कहा जाता है। यह बर्फ के बड़े-बड़े टुकड़ों से बनता है। Igloo prevents the chilly winds from entering the house. Igloo घर के अंदर ठंड हवा को प्रवेश होने से रोकता है। In warm regions houses have many doors, windows and ventilators to allow the flow of breeze inside house. गर्म क्षेत्र के बने घर में कई दरवाजे, खिड़कियां और वेंटिलेटर्स होते हैं जिससे घर में ठंडी हवा प्रवेश कर सके।
People who live in flood prone areas make their houses on raised platform and poles called stilts. जो लोग बाढ़ ग्रसित क्षेत्र में रहते हैं वे घर को ऊंचा मचान की तरह कई खूंटे लगाकर बनाते हैं जिसे स्टिल्ट्स कहते हैं। In earthquake areas like Japan, houses are made of bamboos and wood to prevent injuries in case the house collapse. भूकंप ग्रसित क्षेत्र जैसे कि जापान में घर बांस और लकड़ियों से बनाते हैं जिससे कि घर गिरने पर भी लोग अधिक चोटिल ना हो सके, घायल ना हो सके। Many people live in movable house boat, a caravan, a tent house etc. बहुत सारे लोग स्थानांतरित घर में रहते हैं जैसे कि हाउस बोट, कारवां, टेंट इत्यादि। स्थानांतरित का मतलब है कि जिसे हम आसानी से एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकें। House boat can be seen in lakes of Kashmir and Kerala. House boat को कश्मीर या केरल के झीलों में देखा जा सकता है। Houses in some of the islands like Minicoy Island is the Lakshadweep are made of bricks made of sand of sea shore. कुछ द्वीप जैसे कि लक्षद्वीप के मिनिकॉय द्वीप में लोग घर ईंटों से या समुद्र तट के बालू से भी बनाते हैं। Jelly collected from the lagoons is used to cement the bricks and coconut leaves are used to thatch the roof. खाड़ी से प्राप्त जेली को सीमेंट और ईंट की तरह उपयोग करते हैं और नारियल के पत्तों को छप्पर बनाते हैं। छप्पर उसका छत हो गया। Some houses have tiles roof also. कुछ घरों में टाइल्स के छत बनाए जाते हैं। टाइल्स एक मजबूत खपड़ा जैसा होता है, उसी को टाइल्स बोला जाता है। बिल्डिंग मेथड्स एंड मटेरियल्स, निर्माण विधि और सामग्री। In forest areas people make houses from wood as wood is easily available in this areas. जंगली क्षेत्र में लोग लकड़ियों से घर बनाते हैं, यहाँ लकड़ियाँ आसानी से मिल जाती है। In rural areas most houses are made of mud, bamboo, palm leaves and straw. ग्रामीण क्षेत्र में अधिकतर घर मिट्टी, बांस, ताड़पत्ता और पुआल से बने होते हैं। These houses are called temporary और कच्चा हाउसेज। इस तरह के घर को अस्थायी घर या कच्चा घर कहते हैं। Many village houses are made of bricks, cement and iron. अनेक गांव में घर अब ईंट, सीमेंट और छड़ से बने होते हैं। अब गांव में भी पक्के मकान बनने लगे हैं, कई सारे बन चुके हैं। Some villagers construct big houses called havelis. कुछ ग्रामीणों के घर बहुत बड़े होते हैं जिसे हवेली कहा जाता है। In urban area houses are made of bricks, cement and iron rods. शहरी क्षेत्र में घर ईंट, सीमेंट और छड़ से बना होता है। These are strong and durable houses. ये मजबूत और टिकाऊ घर होते हैं। They are called permanent और पक्का हाउस। इसे स्थायी घर या पक्का घर कहते हैं।
Bungalows are independent houses surrounded by an open space और हैज़ ए फ्रंट लॉन। बंगला चारों ओर से घिरा एक स्वतंत्र घर होता है जिसके आगे एक बड़ा सा आंगन होता है। इकोनॉमिक स्टेटस, आर्थिक स्थिति। Economic status of a person decides the type of house a person makes. किसी व्यक्ति की आर्थिक स्थिति ही यह तय करता है कि वह कैसा घर बना सकता है। People who can not spend a lot of money make low cost houses. जो लोग अधिक पैसा खर्च नहीं कर सकते वे एक सस्ता घर बना पाते हैं। They use cheap materials such as asbestos, tin, plywood etc to make their houses. वे घर बनाने के लिए सस्ता सामग्री उपयोग करते हैं जैसे कि एस्बेस्टस, टिन, प्लाईवुड इत्यादि। People who can spend huge amount of money build high cost houses. जो लोग अधिक मात्रा में पैसा खर्च कर पाते हैं वे एक कीमती घर बनाते हैं। They use expensive and the latest materials to make modern houses. वे काफ़ी महंगे सामग्री उपयोग करते हैं और एक आधुनिक घर बनाते हैं। लिविंग टुगेदर, एक साथ मिल के रहना। We all live in our houses with our families. हम लोग अपने परिवार के साथ अपने घर में रहते हैं। The families that live near our homes are our neighbours. जो परिवार हमारे आसपास रहते हैं वह हमारे पड़ोसी कहलाते हैं। All our neighbours and buildings around our home form a neighbourhood. हमारे पड़ोसी और चारों तरफ के बिल्डिंग्स एक मोहल्ले का निर्माण करती है। We live together in a neighbourhood to fulfil all our needs. हम अपने मोहल्ले में मिलजुल कर रहते हैं और यहीं से हमारी आवश्यकता पूरी होती है। People live together in cities, towns, colonies, village and hamlets. लोग एक साथ मिलकर नगरों में, शहरों में, कॉलोनियों में, गांवों में और बस्तियों में रहते हैं। A hamlet is a small village where all the shelters have the same occupation. एक बस्ती एक छोटा गांव होता है जहां पे रहने वाले सभी लोग एक ही पेशा से जुड़े होते हैं। A village is larger than a hamlet but smaller than a town और सिटी। एक गांव एक बस्ती से बड़ा होता है परंतु एक शहर या नगर से छोटा होता है। Villages are permanent settlements with number of temporary houses built close to one another. गांव अस्थायी तौर पर बसा होता है जिसमें अनेकों घर एक दूसरे से सटकर बने होते हैं। Nowadays many villagers have permanent houses. आजकल कई ग्रामीणों के पास अस्थायी घर होते हैं।
A town is an area with many houses, shops and stores where people live and work. शहर एक ऐसा जगह है जहां अनेक मकान, दुकानें और गोदाम होते हैं जहां लोग रहते हैं और काम करते हैं। A larger and separate town is called city. एक अलग शहर जो बहुत बड़ा हो नगर कहलाता है। Town and cities are well planned. शहर और नगर योजनाबद्ध तरीके से बने होते हैं। उसको बनाने से पहले एक योजना बनाई जाती है कि किस तरह से बनाया जाए इसको। A colony is an area in a town or city where people live together as a community. Colony शहर या नगर का ऐसा जगह होता है जहां लोग एक समुदाय में रहते हैं। The basic facilities like schools, markets and hospitals are available in almost all colonies. आवश्यक सुविधाएं जैसे कि स्कूल, मार्केट और हॉस्पिटल लगभग सभी कॉलोनी में होते हैं। Why do people live together in neighbourhood? एक मोहल्ले में लोग एक साथ मिलकर क्यों रहते हैं? People living in neighbourhood need and share some common facilities like water, electricity, roads, parks and shops. लोग एक मोहल्ले में अपनी सामान्य आवश्यकताओं के पूर्ति के लिए रहते हैं जैसे कि पानी, बिजली, रोड, पार्क और दुकानें इत्यादि और कई चीज़ें हैं। All these essential services belong to all residents of a neighbourhood. यह सभी आवश्यक चीज़ें मोहल्ले के सभी घर की ज़रूरत होती है। There are many advantage of living together. साथ रहने के अनेक लाभ होते हैं। Living together provides us security and moral support. साथ रहने से हमें एक दूसरे से सुरक्षा और नैतिक सहायता मिलता है। We learn to share the resources available. हम अपनी चीज़ें एक दूसरे के बीच बांटने के लिए सीखते हैं। People in a neighbourhood communicate with one another and benefit from the knowledge and experience of one another. मोहल्ले के लोग एक दूसरे से जुड़े रहते हैं और वे एक दूसरे का ज्ञान और अनुभव का लाभ उठाते हैं। There are many things that we need to remember when we live together. बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें एक साथ रहने के दरमियान याद आती है कि हमें एक दूसरे से क्या मदद लेना है। Do not waste water and electricity. हमें पानी और बिजली की बर्बादी नहीं करनी चाहिए। Do not throw garbage on the road, keep your neighbourhood clean. Road पर कचरा नहीं फेंकना चाहिए, अपने आसपास साफ सुथरा रखना चाहिए। डेवलप ऑर्गेनाइजेशन, कोऑपरेशन, कोऑर्डिनेशन और अंडरस्टैंडिंग। हमें अपनी संस्था, सहयोगिता और समझबूझ को विकसित करना चाहिए।
Do not obstruct the roads and pavements by parking vehicles. Road या फुटपाथ में पार्किंग करके इसे बाधित नहीं करना चाहिए। Help the old and sick people in the neighbourhood. वृद्ध और बीमार व्यक्ति को मोहल्ले में मदद करना चाहिए। टाइम ऑफ इमरजेंसी, आपातकालीन का समय। व्हाट आर नेचुरल डिजास्टर और क्लाइमिटीज? प्राकृतिक आपदा क्या है? डिजास्टर या क्लाइमिटीज का दोनों का ही मीनिंग सेम होता है, आपदा। A sudden event that causes great damage और loss of life is called a disaster. अचानक किसी कारणवश मानव जीवन की बर्बादी हो जाए उसे आपदा कहते हैं। Disasters caused by natural factors are called natural disasters. प्राकृतिक कारण से होने वाले आपदा को प्राकृतिक आपदा कहते हैं। They are caused by forces of nature that results in change in the condition of the earth. ये प्राकृतिक शक्ति के कारण होता है जिसके परिणाम स्वरूप पृथ्वी की स्थिति में बदलाव हो जाता है। What is cyclone? चक्रवात क्या है? Cyclones are strong and rotating winds common to coastal area and are associated with heavy rains and high tides and even flood. चक्रवात एक मजबूत और घूमने वाला वायु होता है जो सामान्यतः तटीय क्षेत्रों में आता है और इससे भारी बारिश, ऊंची ऊंची लहरें और कभी-कभी बाढ़ तक आ जाती है। इफेक्ट्स ऑफ साइक्लोन, चक्रवात का प्रभाव। All buildings made of wood और mud get damaged and destroyed by strong winds. लकड़ी और मिट्टी से बने पुराने घर तेज वायु से क्षतिग्रस्त या नष्ट हो जाता है। फ्लडिंग एंड लैंडस्लाइड्स ऑकर, बाढ़ या भूस्खलन का खतरा होता है। Day to day life of people gets disturbed due to uprooting of electric poles, trees etc. रोजाना लोगों को परेशानियां उठानी पड़ती है पेड़ों के गिरने, बिजली पोल के गिरने इत्यादि कारणों से। Diseases like typhoid, jaundice and malaria spread due to contamination of water. पानी में गंदगी मिल जाने के कारण कई प्रकार की बीमारियां फैलती हैं, जैसे कि टाइफाइड, जॉन्डिस और मलेरिया। इसके अलावा और भी बीमारियां होती है। What is an earthquake? भूकंप क्या है? An earthquake is the sudden shaking of earth caused by movement under the surface of the earth. पृथ्वी की आंतरिक गतिविधि के कारण अचानक पृथ्वी की सतह हिलने लगना भूकंप कहलाता है। Due to earthquake buildings and other structures get damaged, dams may break and bridges और इलेक्ट्रिसिटी पोल्स गेट अपरूटेड। भूकंप के कारण इमारतें और दूसरी बनावटें क्षतिग्रस्त हो जाते हैं, बांध, पुल या बिजली के खंभे उखड़ जाते हैं। It can result in fire and flood also. इससे आग लग सकती है या बाढ़ भी आ सकती है।
Transport, electricity and communication are also affected. यातायात, बिजली और संचार के साधन भी प्रभावित होते हैं। Breakdown of sanitary conditions can result in an epidemic. इससे स्वच्छता भंग हो सकती है, जिसके परिणाम स्वरूप महामारी फैल सकती है। In case of earthquake, try to move out to the nearest open area away from trees, poles and nearby buildings. भूकंप की स्थिति में हमें पेड़, खंभे और इमारतों से दूर खुले स्थान में चले जाना चाहिए। If you are in a building and cannot move, get under a table and cover your head with hands और move to the corners of the room. यदि आप किसी बिल्डिंग में रह जाते हैं जहां से नहीं निकल पाते हैं तो टेबल के नीचे चले जाना चाहिए और अपने सिर को हाथों से ढक लेना चाहिए या कमरे के कोने में चले जाना चाहिए। Do not use light और एनी इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस। कोई भी बत्ती या विद्युत सामग्री उपयोग नहीं करना चाहिए। What is landslides? भूस्खलन क्या है? Landslides are common in the Himalaya region. Himalaya क्षेत्र में भूस्खलन सामान्य बात है। They occur when slippery masses of rock, earth and debris slide down the mountain slopes due to heavy rainfall. कोई चट्टान का टुकड़ा या पृथ्वी का मलबा भारी बारिश के कारण पहाड़ से फिसलता है तब इस प्रकार की घटना घटती है। Landslides block roads, break lines of communication and damage anything that comes in their path. भूस्खलन रोड को बंद कर देती है, संचार के साधनों को बाधित कर देती है और उसके रास्ते में आने वाली कोई भी चीज़ को क्षतिग्रस्त कर देती है। What is tsunami? Tsunami क्या है? Tsunami is a series of giant waves that occur due to undersea earthquakes और वोल्केनिक इरप्शंस। सुनामी विशाल लहरों की एक श्रृंखला है जो समुद्र के अंदर भूकंप या ज्वालामुखी फटने के कारण होता है। The waves travel across the sea at great speed and can rise up to 30 meter on reaching the land. समुद्र में 30 फीट ऊंची उठने वाली तरंगें बहुत तेजी से जमीन पर पहुंच जाती है। The waves can crush anything that comes in the way, reducing houses and buildings to rubble. इन तरंगों के रास्ते में आने वाली किसी भी चीज़ को तबाह कर देती है, घर और बिल्डिंग को गिराकर मलबे में मिला देती है। If a tsunami occurs, move towards higher areas away from sea and listen to the radio and TV for report, warning and advice. यदि सुनामी आती है तो हमें समुद्र क्षेत्र से दूर ऊंचे स्थान पर चले जाना चाहिए और रेडियो या टीवी में इसकी चेतावनी और सलाह को सुनना चाहिए। What is flood? बाढ़ क्या है?
Flood occurs in the low lying areas near the banks of rivers due to heavy rains. नदियों के किनारों जहाँ के ज़मीन सामान्य से नीचे होते हैं वहाँ भारी बारिश के कारण बाढ़ आती है। As the level of water in the rivers rise, the nearby areas get flooded. जब नदियों का जल स्तर ऊंचा हो जाता है तो नज़दीकी क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है। Flood can also occur due to breaking the dams और फास्ट मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर्स। बांध के टूटने या हिम नदियों के तेज़ी से गलने से भी बाढ़ आ सकती है। Flood causes damage to property and disturbs normal life due to breakage of roads, electric poles, telephone lines etc. बाढ़ के कारण रोड का टूटना, बिजली के खंभे का उखड़ना, टेलीफोन के तार टूटना इत्यादि नुकसान होते हैं, जिसके कारण धन की क्षति और सामान्य जनजीवन प्रभावित होते हैं। Unhygienic conditions result in spread of diseases. गंदगी फैलने की स्थिति में बीमारी फैलने का खतरा बन जाता है। Crops are damaged resulting in shortage of food. फसल क्षतिग्रस्त होने के परिणाम स्वरूप भोजन की समस्या उत्पन्न हो जाती है। How should one deal with a disaster? आपदा से हमें किस प्रकार निपटना चाहिए? बी प्रिपेयर्ड, हमें तैयार रहना चाहिए। Keep a bag that contains a torch, pair of clothes and non perishable food items always ready. एक बैग रखें जिसमें एक टॉर्च, कुछ जोड़ी कपड़े और ख़राब ना होने वाला भोजन हमें तैयार रखना चाहिए। Keep important phone numbers, blankets and sleeping bags. ज़रूरी फ़ोन नंबर रखें, कुछ कंबल और स्लीपिंग बैग रखें। स्लीपिंग बैग सोने के लिए एक बैग आजकल स्पेशली मिलता है, उस तरह के बैग्स रखना चाहिए। अर्ली वार्निंग, पूर्व चेतावनी। Be aware of kind of disaster your area is prone to. आपदा के प्रति सावधान रहें, इसमें आपका क्षेत्र भी शामिल हो सकता है। प्रोवाइडिंग हेल्प, सहायता करें। Stay calm, help as many people as you can. शांत रहें, जितना हो सके अधिक लोगों को मदद कीजिए। Encourage the people to face the situation bravely. लोगों को इस परिस्थिति से सामना करने के लिए प्रोत्साहित कीजिए। Do not get carried away by rumours. अफवाहों से दूर रहें। Encourage people around you to help with cash और काइंड। अपने आसपास के लोगों को प्रोत्साहित कीजिए और उन्हें पैसे देकर मदद करें या दया दिखाकर मदद करें, उनसे सहानुभूति दिखाएं। What is first aid? प्राथमिक उपचार क्या है? Each one of us should know how to give some basic medical help in case an emergency or an accident occurs at home, at school or elsewhere. हम में से प्रत्येक को जानना चाहिए कि कोई आपातकाल में या दुर्घटना में किस प्रकार प्राथमिक उपचार किया जाता है जब किसी प्रकार की घटना घर में, स्कूल में या कोई जगह हो जाती है।
The immediate help given to an injured person before proper medical help arrives is called first aid. किसी घायल व्यक्ति को पूरी इलाज होने से पहले जो तुरंत आवश्यक उपचार दिया जाता है उसे प्राथमिक उपचार कहते हैं। Timely first aid can prevent the victim's condition from becoming worse and can even save precious lives. समय पर प्राथमिक उपचार मिलने से पीड़ित व्यक्ति का स्थिति बदतर होने से बच जाता है और कभी-कभी तो बहुमूल्य जीवन भी बचाया जा सकता है। A first aid box should have following items. एक प्राथमिक उपचार बक्से में निम्नलिखित चीज़ें होनी चाहिए। Cotton, bandage, Hansaplast, Dettol, scissors, ointment for cutting, burning, ointment, spray for pain, energy drugs for fever, vomiting, Pudin Hara for stomach indigestion, medicine for allergy, vomiting, ORS powder, glucose etc. रुई, बैंडेज, हैंडीप्लास्ट, डेटोल, कैंची, मलहम या स्प्रे कटने, जलने या दर्द के लिए, बुखार की दवा, उल्टी की दवा, पुदीन हरा अपच के लिए, एलर्जी की दवा, ओआरएस पाउडर, ग्लूकोज इत्यादि, ये सारी चीज़ें एक फर्स्ट एड बॉक्स में होना चाहिए। Ant live in colonies. चींटियाँ कॉलोनी में रहते हैं। Like human beings many animals live in groups. मनुष्यों की तरह कई जानवर समूह में रहते हैं। Animals live in group for protection from enemies, reproduction and to rear their young ones. शत्रुओं से रक्षा, प्रजनन और अपने बच्चों के पालन पोषण के लिए जानवर एक समूह में रहते हैं। What is social behaviour? सामाजिक व्यवहार क्या है? Insects like ants, honey bee, wasp and bumble bee live together in highly organized societies and are hence called social insects. कीड़े जैसे कि चींटी, मधुमक्खी, ततैया और भौरा अपने निर्मित समाज में रहते हैं, इसीलिए इसे सामाजिक कीड़े भी कहे जाते हैं। A community of social insects is called colony. सामाजिक कीड़ों की समुदाय को कॉलोनी कहते हैं। A colony can consist of hundreds, thousands and even millions of members. एक कॉलोनी में सैकड़ों, हजारों या लाखों सदस्य हो सकते हैं। ए कॉलोनी ऑफ एंट्स, चींटियों की एक colony. A colony of ants consist of underground chambers connected to each other by small tunnels. चींटियों के कॉलोनी में भूमिगत कमरे शामिल होते हैं जो कई पतली सुरंगों से जुड़ी रहती है। Ants live together as a family. चींटियां एक परिवार की तरह एक साथ रहते हैं। They smell each other with their antenna. Ants have three classes based on their functions. वे अपने स्पर्श मूछों से सबके गंध को पहचानते हैं। चींटियों को उनके कार्य के अंतर्गत तीन वर्गों में बांटा जाता है।
द क्वीन, रानी चींटी। This is the large female ant that lays eggs. She can live up to 15 years. यह बहुत बड़ी महिला चींटी होती है जो अंडे देती है। यह 15 साल तक जीवित रह सकती है। मेल एंट्स, पुरुष चींटियाँ। These are winged ants that mate with queen to produce eggs. They die after mating. ये पंख वाले चींटियाँ होते हैं जो अंडे उत्पत्ति के लिए रानी चींटी से मिलते हैं। मिलने के बाद इसकी मृत्यु हो जाता है। वर्कर, श्रमिक चींटियाँ। These are wingless female ants. ये बिना पंखों वाली स्त्री चींटियाँ होती है। They gather food, take care of eggs and maintain the colonies. ये भोजन जमा करती है, अंडों की देखभाल करती है और कॉलोनी को सुरक्षित रखती है। Larger workers only are called soldiers. सिर्फ बड़े श्रमिक चींटियाँ सैनिक कहलाते हैं। They protect the colony from unwanted visitors. वे अनैच्छिक घूमने वालों से कॉलोनी की सुरक्षा करते हैं। Life cycle of an ant, एक चींटी का जीवन चक्र। The life cycle of an ant has 4 stage, egg, larva, pupa, adult. एक चींटी के जीवन चक्र के 4 स्टेज होते हैं, एग, लार्वा, पुपा और एडल्ट। एडल्ट मतलब बड़ा चींटी जो हो जाता है उसको एडल्ट बोलते हैं। आप इसको यहाँ पे अपने बुक में इसके चक्र को देख सकते हैं, जीवन चक्र को। और इसके आगे देखते हैं, What does a bee colony consist of. एक मधुमक्खी के कॉलोनी में क्या-क्या मौजूद रहता है। Bees are very useful insects. मधुमक्खियाँ बहुत ही लाभदायक कीट है। They produce honey which is used as sweetening agent and antiseptic. वे शहद बनाते हैं जिसे हम मिठास और रोगाणुरोधक के रूप में उपयोग करते हैं। They also produce bee wax which is used to make candles, cosmetics and adhesives. वे मोम भी उत्पन्न करते हैं जिससे मोमबत्ती, सौंदर्य सामग्री और गोंद बनाया जाता है। Bees show highly organised social behaviour. मधुमक्खी में उच्च सामाजिक व्यवहार दिखता है। They live in a nest called beehive that consist of honeycomb. वे एक घोंसले में रहते हैं जिसे मधुमक्खी का छत्ता कहते हैं, जिसमें मधुकोश होता है। Honeycombs are six sided compartments. मधु का छत्ता 6 भागों में बटा होता है। Bees consist of 3 classes. मधुमक्खियों के 3 वर्ग होते हैं।
क्वीन बी, रानी मधुमक्खी। There is a queen bee in a hive that lays about 1200 eggs per day. एक छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है जो हर दिन 1200 अंडे देती है। ड्रोन्स, नर मधुमक्खी। These are male bees whose function is to mate with queen. यह पुरुष मधुमक्खी होते हैं जो रानी मक्खी से मिलते हैं। वर्कर्स, श्रमिक मधुमक्खी। These are female bees. ये स्त्री मधुमक्खियां होती है। Their job is to collect nectar from the flowers, feed the young ones and protect them from enemies. इसका काम फूलों से रस जमा करना, शिशु मधुमक्खियों को खिलाना और उन्हें शत्रुओं से बचाना होता है। और यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यह है इस चैप्टर का क्वेश्चंस। यहाँ पे 1 नंबर में आंसर दिस फॉलोइंग, इसमें 4 क्वेश्चन दिए गए हैं और ये 2 नंबर में इसके बारे में बतलाने के लिए कहा गया है, इसके बारे में कुछ लिखने के लिए कहा गया है। यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है लेकिन ये आपको दिखाई नहीं पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 3 में फिल इन द ब्लैंक्स, इसको भरने के लिए कहा गया है। 4 नंबर में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 5 में मैच द फॉलोइंग, इसको मिलाना है। और फिर से इसमें और क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 6 में यहाँ पे कई सारे क्वेश्चन दिए हुए हैं। और फिर 7 नंबर में यहाँ ट्रू फॉल्स फिर से मिला, फिर से जो है ट्रू फॉल्स बतलाना है। और फिर से एक मैचिंग क्वेश्चन दिया हुआ है जिसको मैच करना है। तो आइए मैं आप लोगों को इसके क्वेश्चन का आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर 3.1 का क्वेश्चन आंसर। और इसमें जो क्वेश्चन 1 का ए नंबर में जो दिया हुआ है ये कुछ अलग सा क्वेश्चन दिया हुआ है, मैं आपको दिखला देता हूँ। आप यहाँ देख रहे हैं why temporary houses are strong houses. यहाँ बतला रहा है कि टेम्पररी हाउसेज स्ट्रॉन्ग हाउसेज, मजबूत घर क्यों होता है। तो टेम्पररी हाउस जो होता है, अस्थायी जो हाउस होता है वो स्ट्रॉन्ग नहीं होता है। यहाँ पे क्वेश्चन गलत हो गया। यहाँ पे अगर नोट लगाएगा तो क्वेश्चन सही होगा, या फिर यहाँ टेम्पररी की जगह पे परमानेंट अगर लगाता है तो फिर क्वेश्चन सही होगा। तो इसलिए मैंने दोनों ही स्थिति जो पैदा होगा तो उस दोनों क्वेश्चन का आंसर बना के मैंने दे दिया है। तो आइए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पे why temporary houses are not strong houses, यहाँ पे नोट लगा के दिया है, या फिर ये बन सकता है why permanent houses are strong houses. तो ये दोनों क्वेश्चन का आंसर मैंने बना के दे दिया है। यहाँ पे आंसर दिया गया है एक का, the temporary houses are made of mud, bamboo, palm leaves and straw, therefore these houses are not strong houses. Why permanent houses are strong houses? The permanent houses are made of bricks, cement, iron rods, therefore these houses are strong houses. Why is forest area people make houses of wood? In forest areas people make houses of wood because wood is easily available in these areas. What are the classes of bees in a bee colony based on their functions?
There are three classes of bees based on their functions: queen bee, drones and workers. What the stage in the life cycle of an ant? The life cycle of an ant has four stages: eggs, larva, pupa and adult. Question number 2 में वन सेंटेंस में, लगभग वन सेंटेंस में इसका आंसर देना है। Hamlet, a hamlet is a small village where all the shelters have the same occupation. Village, a village is larger than a hamlet but smaller than a town or city. Colony, a colony of hundreds, thousands and even million of members. Stilt house, the houses were are made of raised platform and poles called stilt houses. Haveli, pakka houses which are constructed is a big house called Haveli. Bungalow, bungalow are independent houses surrounded by an open space or has a front lawn. Apartment, a private residence in a building is an apartment. Question number 3 में फिल इन द ब्लैंक्स दिया गया है जिसमें भरने के लिए कहा गया है, तो इसका यहाँ पे डायरेक्ट आंसर दिया गया है, आप इसको देखकर अपनी बुक में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में ट्रू फॉल्स दिया गया है, तो यहाँ पे ट्रू फॉल्स लिख दिया गया है जो कि सिर्फ सी नंबर का ट्रू है और बाकी सब फॉल्स है। क्वेश्चन नंबर 5 में मैच द फॉलोइंग यहाँ पे मिलाने के लिए कहा गया है, जैसे ए का 5, इस तरह से आप लोग देखकर यहाँ मिला सकते हैं, डायरेक्ट आंसर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 6 यहाँ पे फिर क्वेश्चन आंसर दिया गया है। Define first aid. The immediate help given to an injured person before proper medical help arrives is called first aid. What first aid should be given for? यहाँ पे ये सब चीज़ों के लिए क्या फर्स्ट एड की आवश्यकता पड़ेगा, जैसे बर्न्स हो गया, कट्स हो गया, तो यहाँ पे दे दिया गया है। अगर इसको मैं पढ़ के बतलाता हूँ तो काफ़ी लंबा वीडियो बन जाएगा, तो इसीलिए आप लोग इसको पॉज करके लिख लेंगे। कट्स हो गया, डिहाइड्रेशन, हीट स्ट्रोक हो गया, चॉकिंग, इसको आप पॉज करके लिख सकते हैं। उसके बाद सी नंबर में what is cyclone, list its effects. Cyclone are strong and rotating winds are associated with heavy rains, high tides and flood. Effects of cyclone: old buildings get damaged and destroyed by strong winds. Flooding and landslides occur. Diseases like typhoid, jaundice and malaria spread due to contamination of water. What is natural disaster? Disasters caused by natural factors are called natural disasters. What should one do if an earthquake occurs? During earthquake, try to move out to the open area away from tree, poles and buildings. If you are in a house, get under a table or move to the corners of a room. How should one deal with a disaster? We should prepare to deal with a disaster. Keep a bag that contains a torch, some clothes, some food items, important phone numbers, blankets and sleeping bags. Stay calm, help as many people as we can. Question number 7 में ट्रू फॉल्स दिया गया है, तो यहाँ पे ट्रू फॉल्स बतला दिया गया है, जिसमें से ए सिर्फ फॉल्स है। और क्वेश्चन नंबर 8 में मैच द फॉलोइंग, तो यहाँ पे उसका डायरेक्ट आंसर दे दिया गया है। इसको देखकर आप अपने बुक में मैच कर सकते हैं। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाती है। अगर हमारे वीडियो से आपको थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और इसके आगे पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।